गुरु की सातवीं निवाजी प्यारे साध संगत जी, प्यार और सत्कार से कहना Dhan nirankar ji. साध संगत जी, मंगलाचरण में भी आता है, तू करता है जगत का, तू सबका आधार। साध संगत जी, सब कुछ करने कराने वाला ये सतगुरु निरंकार दातार आप है। जब ऐसा गुरसिख मान लेता है तो फिर उसे किसी भी बात का कोई अभिमान नहीं आता है। जो अभिमान करता है वो हमेशा भक्ति से, गुरमत से दूर हो जाता है। इसलिए हमें अगर अभिमान करना है तो अपने सतगुरु निरंकार दातार पर मान करना है, अपनी साध संगत पर मान करना है कि सतगुरु निरंकार दातार की कृपा से ही हमें ये साध संगत माँ मिली है। और साध संगत माँ के वचनों को हम हमेशा सुनते चले जाएं और नम्र भाव में रहें। कहते हैं जितना जितना इंसान विनम्रता में होता है उतना उतना वह भक्ति में आगे बढ़ता चला जाता है, और जो अभिमान करता है वो भक्ति के रास्ते से दूर हो जाता है। ऐसे ही दासी एक story भी आप जी के चरणों में शेयर करने जा रही है, आप जी प्रवान करना। साध संगत जी, एक बार नदी को अपने प्रचंड प्रवाह पर घमंड हो गया। नदी को लगा कि मुझ में इतनी शक्ति है कि मैं पहाड़, मकान, पेड़, पशु, मानव आदि सभी को बहाकर अपने साथ ले जा सकती हूँ। नदी ने बड़े ही गर्वीले अभिमान पूर्वक शब्दों में समुंदर से कहा, बताओ तुम्हारे लिए क्या लाऊं? तुम जो चाहो मैं उसे जड़ सहित उखाड़ कर ला सकती हूँ। समुंदर समझ गया कि नदी को अहंकार हो गया है। उसने नदी से कहा, यदि मेरे लिए तुम कुछ लाना चाहती हो तो थोड़ी सी घास उखाड़ कर ले आओ। समुंदर की बात सुनकर नदी बोली, बस इतनी सी बात, अभी आपकी सेवा में हाजिर करती हूँ। नदी ने अपने पानी का पूरा वेग घास को उखाड़ने के लिए लगाया, पर घास नहीं उखड़ी। नदी ने हार नहीं मानी और बार बार कोशिश किया, पर घास बार बार पानी के वेग के सामने झुक जाती और उखड़ने से बच जाती। अंत में नदी को हार ही हाथ लगी। हार थक कर निराश नदी समुंदर के पास पहुंची और अपना सिर झुकाकर बोली, मैं वृक्ष, मानव, पहाड़ आदि को बहाकर अपने साथ ला सकती हूँ, पर घास को उखाड़ कर नहीं ला सकती। घास को उखाड़ने के लिए मैंने पूरा जोर लगाया, पर वह झुक कर बच जाती और मैं खाली हाथ ऊपर निकल जाती। समुंदर ने नदी की बात को ध्यान से सुना और मुस्कुराते हुए बोला, जो पहाड़, वृक्ष या उनके जैसे कठोर होते हैं वे आसानी से उखड़ जाते हैं, क्योंकि उनमें अहंकार होता है, अभिमान होता है और जिसने घास जैसी विनम्रता सीख ली हो उसे प्रचंड वेग भी नहीं उखाड़ सकता, उसे बड़े से बड़े आंधी तूफान भी नहीं उखाड़ पाते। समुंदर की बात सुनकर नदी का घमंड चूर चूर हो गया। इसलिए हमें सतगुरु बार बार यही समझाते हैं कि अगर हमने अभिमान करना है तो नाम धन का करना है, कि हमें सच्चे पातशाह कृपा से नाम धन मिला है, हमें अपने सतगुरु निरंकार दातार का मान करना है कि हमें ऐसा पूर्ण सतगुरु मिला है जिसकी कृपा से हमें निरंकार के दर्शन हुए हैं, जिसकी कृपा से हमारे जन्म मरण के बंधन कटे हैं। सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज भी अक्सर अपने विचारों द्वारा हमें समझाते, क्या लेकर के आया जग में, क्या लेकर के जाएगा, मुट्ठी बांधे आया जग में, हाथ पसारे जाएगा। कि यह इंसान तो किस चीज़ का अभिमान करता है, ये संसार की चीज़ें तो संसार में ही पड़ी रह जाएंगी, तो क्या संसार में लेकर आया था और क्या लेकर जाएगा। तू मुट्ठी बांधे आया था और खाली हाथ इस संसार से चला जाएगा। लेकिन यदि अगर तूने नाम रूपी दौलत इकट्ठी कर ली है, नाम सिमरन किया है, तो यही तेरे काम आने वाला है और कुछ भी तेरे साथ जाने वाला नहीं है, एक सुई भी तेरे साथ जाने वाली नहीं है। इंसान, इसलिए इंसान तो समय रहते संभल जा और इस समय की कदर कर और अभिमान मत कर और दुनियावी चीज़ों से इतना मोह मत लगा। इतना मोह अगर लगाना है, प्यार करना है तो इस भगवान से लगा। दुनियावी चीज़ें तो सिर्फ उपयोग करने के लिए है, ये नहीं कि इनके साथ इतना मोह लगा ले कि भगवान को ही भूल जाएं। जो भगवान ये चीज़ें देने वाला है, हमने इस भगवान के साथ जुड़ के रहना है। ये भगवान का नाम ही साथ जाएगा और इसी को ही हमने इकट्ठा करना है। खाओ खर्चो रल मिल भाई, तोट ना आवे वद्धो जाए। ये नाम रूपी खजाना तो इतना है, जितना जितना हम इसको खर्च करते हैं उतना उतना ये बढ़ता चला जाता है। इस नाम रूपी धन की बढ़ोतरी होती चली जाती है। ये दुनियावी धन तो जितने जितने खर्च करो खाली हो जाती हैं, लेकिन नाम रूपी धन हम जितना जितना बांटते चले जाते हैं, खर्च करते चले जाते हैं, उतना उतना हमारा बढ़ता चला जाता है। इस नाम धन को हम परोपकार में लगाएं, सेवा सिमरन सत्संग करते हुए हम भक्ति की ऊंचाइयों को प्राप्त करें।
साध संगत जी, सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज हमें इस बात पर बल देकर समझा रहे हैं कि हे इंसान, इस नाम रूपी धन से तू भरपूर हो जा, इसी मानव शरीर की यात्रा तय करते हुए भरपूर हो जा और भर कर जाए, यहाँ से खाली ना जाए। यह समय इसलिए बहुत अमोलक माना गया है, यह बहुत अमोलक समय है, इसको यूं ही हाथों से नहीं गंवाना है। यह सुनहरी अवसर है, इसको नज़रअंदाज नहीं करना है, क्योंकि नज़रअंदाज करना बहुत भारी पड़ जाएगा। इसकी अनदेखी करके फिर तो केवल विलाप है, फिर तो केवल रोएगा, कुरलाएगा, फिर कुछ हाथ आने वाला नहीं है। कि इसलिए इंसान तू अभी भी संभल जा, अभी भी कदर कर ले और इस प्रकार से अपने जीवन को उस ऊंचाई तक ले जा जिस ऊंचाई पर कबीर दास जी पहुंचे थे, जिस पर मीरा बाई जी पहुंचे थे, जिस पर वे मन्ना जी वे तन्ना जी पहुंचे थे, जिस पर और भी काफ़ी गुरु पहुंचे, जिस पर और भी संत महात्मा पहुंचे, भगत जन पहुंचे, वे इसी कारण पहुंचे थे। कोई और दुनियावी रूप या कोई लियाकत की बात नहीं कही जा रही है। ये उसके कारण पहुंचे थे, वे पहुंचे थे इसी कारण। केवल यही माध्यम था, यही जरिया था, यही प्राप्तियां उन्होंने की थी, इसी कारण उनको वो मुकाम हासिल हुआ। हमने भी वही मुकाम हासिल करना है, हमने भी वही ऊंचाइयां प्राप्त करनी है। हर इंसान को महापुरुष संत जन यही प्रेरणा देते हैं कि इंसान उत्साहित हो जाए इस तरफ, इंसान तो सोया न रहे गफलत की नींद में, मत कर अनदेखे, तू सावधान हो जा, होश में आ जा, आंखें खोल ले, सच्चाई का सामना कर ले, इस सच्चाई को जीवन में उतार ले, इसको आधार बना ले जीवन का, और फिर एक ऐसा सुंदर तेरा वजूद हो जो दुनिया के लिए वरदान बन जाए। इस प्रकार से तू अपने इस जीवन के सफ़र को तय कर ले। यह ठीक है कि दुनिया में बहुत कुछ हो रहा है, उनके ऊपर कोई हमारा जोर भी नहीं चलता है। जैसे कि सतगुरु बाबा जी कहते हैं, जैसे कि दास अक्सर कहता आ रहा है कि इतने कांटे हैं दुनिया में बिखरे हुए, किस किस कांटे को चुनेंगे। तो महापुरुषों ने एक रास्ता बता दिया कि अगर सारे कांटे नहीं चुन पाओगे तो मजबूत सोल वाला जूता पहन लो, फिर कांटे होते हुए भी तुम आसानी से उसके ऊपर से निकल जाओगे। सब कांटे चुनना आसान नहीं है, लेकिन अपने जूते तुम पहन लेते हो तो उन्हीं कांटों के ऊपर से गुजर जाते हो। महापुरुषों संत जनों ने इंसानों को जीवन जीने का यही सलीका बताया है।
कि इस तरह अपने आप को प्रभु परमात्मा में लगाना है। एक हमने अपने वर्तमान समय, अपने वर्तमान पल का सबसे उत्तम प्रयोग, उपयोग करना है। हमने वर्तमान पल को संपूर्ण रूप से जीना है। एक एग्जाम्पल मेरे मन में आया, ये सतगुरु बाबा जी कह रहे हैं कि एक एग्जाम्पल मेरे मन में आया कि एक व्यक्ति अपने घर में था, तभी घर के आगे वाले दरवाजे के सामने उसकी पत्नी शोर कर रही थी और घर के पीछे वाले दरवाजे के सामने उसका पालतू कुत्ता भौंक रहा था। उसका मित्र जो उसके साथ घर में ही था, उसने पूछा, मित्र कौन सा दरवाजा तुम पहले खोलना चाहोगे? वह व्यक्ति बोला, निश्चित रूप से पीछे वाला दरवाजा खोलूंगा और अपने पालतू कुत्ते को पहले घर में आने दूंगा, क्योंकि जिस पल वह अंदर आएगा वह भौंकना शुरू करेगा और मुझे उठाना चाहेगा, मैं उस पल का आनंद लेना चाहूँगा। और यदि मैं आगे वाला दरवाज़ा पहले खोलकर पत्नी को पहले आने देता हूँ तो अगले तीस मिनटों तक बला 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 ही होता रहेगा और मैं उस खुशी से वंचित रहूँगा जो मैं अपने पालतू कुत्ते से प्राप्त कर सकता हूँ। कहने का भाव कि इस प्रकार से एक एक लम्हे को हम ऐसा उपयोगी बना लें, वाकई ही जीवन हमें बहुत आनंद देता है, हमें खुशी देता है। ले ले जीवन से हम जो जीवन से नेमतें मिलती हैं, वरना लेने पर आए तो जीवन एक श्वास भी नहीं छोड़ता है। तो एक एक लम्हे को उपयोगी बना लें, छोड़ दें वैर वास्ते, छोड़ दें अभिमान करना। छोटी छोटी बातों पर इतना मूल्यवान समय गंवा देते हैं। छोटी छोटी बातें हमारे लिए इतनी महत्वपूर्ण हो जाती हैं जिनके कोई मायने नहीं है, जिनका कोई महत्व नहीं है। उसी में ही हम अपना सारा समय नष्ट कर देते हैं, व्यर्थ गंवा देते हैं। कोई उत्पादक नहीं है, कुछ उससे हासिल होने वाला नहीं है, कोई उससे नज़दीकियत बनने वाली नहीं है, बल्कि दूरियां ही बढ़ेंगी। इस प्रकार इन मूल्यवान लम्हों को हम ऐसे व्यर्थ में गंवाते चले जा रहे हैं। एक एक लम्हे की हम कदर डालें, एक एक लम्हे की कीमत करें, क्योंकि ये एक बार हाथों से छिन गई तो लौट कर नहीं आएगी। फिर हम कहते हैं कि कहाँ गया वह, नजर नहीं आता, अलोप हो जाता है। वह तो एक एक जीवन की कितनी कीमत है। एक इंसान जब दुनिया से चला जाता है तब भरपाई नहीं हो पाती है उसकी उस रूप में। इसलिए कदर करें हम एक एक श्वास की, कदर करें एक एक इंसान की, और इस प्रकार से इस जीवन के पलों को हम बिताते चले जाएं कि एक एक पल संवर जाए, यानी हम उसको इस प्रकार से उपयोगी बनाएं, वरना पल तो पल हैं, ये तो एक एक करके बीत ही रहे हैं। समय तो अपनी गति से चल ही रहा है, इसका कुछ बिगड़ना या बनना नहीं है। यदि हम कर कदर कर लेंगे तो हमारा बन जाएगा, अगर हम इसकी कदर नहीं करेंगे तो हमारा बिगड़ जाएगा। समय का कुछ बनना बिगड़ना नहीं है, इस मालिक खालिक का भी कुछ बिगड़ना बिगड़ना या बनना नहीं है। यह बनना और बिगड़ना हमारे लिए है। तो सूझवान बन जाएं, विवेकी बन जाएं, ऐसी विवेक प्राप्त हो जाए ताकि हम ना अपना बिगाड़े और ना ही औरों का बिगाड़ें, अपना भी संवारें औरों का भी संवारें। इस प्रकार से हम इस जीवन के सफ़र को तय कर लें, इस सत्य को आधार बना लें, इस मालिक को आधार बना ले। यही सच्चा आधार है, इसी को पूर्ण कहा गया है। यह पूरा है, इस पूरे के साथ हम जुड़े, इस सत्य के साथ नाता जोड़ें, इस सत्य के नूर को खटखट में देखें और इस प्रकार से इसी के ही नगमे गाएं, इसी की ही महिमा गाएं, इसी से ही सारे संसार की भलाई की कामना करें और अपने लिए शक्ति मांगें। ऐसा सुंदर जीवन जी पाने के लिए अपने श्वासों को इसको समर्पित करने के लिए, क्योंकि यह आदि से है, यही कायम दायम रहने वाला है। आद मदते अंत तक कायम है निरंकार, यही हमेशा से था और रहेगा। यही हमारा सच्चा सहारा है, यही सारी दुनिया सारी कायनात का आसरा है। इसी के कारण संपूर्ण ब्रह्मांड अस्तित्व में है। इसलिए हम इसी का ही सहारा लेते चले जाएं और हम जीवन में आनंद प्राप्त करते चले जाएं। साध संगत जी प्यार से कहना Dhan nirankar ji.